जहिन छात्रों मैं इशार रहमत competition community के इस question session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें बहुत सारे चात्र निरंतरता बरकरार रखें हैं और अपने इस तर भी युद्धिस्तर का रखें लेकिन जो लास्ट में प्रस्न पूछे जाते हैं उनका प्रस्न का उत्तर वह नहीं रहे हैं तो मैं आशा करता हूं कि उनसे निवेदन भी करता हूं कि वो जो है प्रस्न का उत्तर जरूर से जरूर दें या उनको अखलित हो सके कि वह सटर अच्छी तरह से कंपलिट किए हैं या उस विशार पे वह कहीं कुछ पोर्श्यांस छुट तो नहीं लेक तो नहीं हो रहा है ठीक है बहराल मैं हमेशा आप लोगों के लिए एक सुभी विचार लाता हूं एक अन्मोल वचन लाता हूं जो की इस प्रकार से है याद रखेगा हमेशा हमें अपनी mentality जो है वह winners के according रखनी कैसी रखनी है एक winners के according हमें और upनी mentality रखनी है विजेता के अनुसार हमें हमारी दिस्टिकोंड रखना है तो याद रखेगा winners जो होते हैं उनके पास हर समस्य का कोई न कोई हल होता है विनर्स के पास हमेशा हर उस कोई भी समस्य हो PERvensर्ण होता है आप कभी कोई खेल खेले हhappy उँगे उसमें जरूर न जरूर कभी न कभी आप जीते होंगे तो उस दोर को उस समय को जब आप खेल रहे हो उस समय को अगर याद करें तो आप का उद्देश चे जीत ना ही रहाँ होगा याद रखेएगा चातरो हमेशा हमें उद्देश चीथ क्या होना चाहिए जीत और winners की समाधान के लिए याद रखे उसके पास अगर समाधान भी होगा ना तो कहीं न कहीं जो है आपका वो गडबड कर देगा हडबडा के ठीक है तो आशा करता हूं इतनी बात आप लोगों को समझ में आई होगी इसलिए बार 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 बोलता हूं अपनी प्रतियोगी इतिहास हमारा विशय चल रहा है उसे प्रारम करते हैं ठीक है यहां देख सकते हैं भारती इतिहास हमारा विशय है जिसको हमने तीन भागों विभक्त कर दिया कर रहा है प्राचीन भारत का इतिहास मध्यकालिन भारत का इतिहास और आपका आधुनिक भारत का इतिहास प्र portion देखने को मिलेंगे और यह पार्ट वन है याद रखेंगे चात्रों एक पार्ट और आएगा इसका जिसमें आपको और डीटेलिंग जो है इसकी मिलेगी तो इतना याद रखना है हमें और आगे बढ़ते हैं आई यहां देख सकते हैं भारती उप महाधीप ठीक है अब सिंदुगाटी सभ्यता की कुछ कहानी और कुछ विशेशताओं को हमें जानना जरूरी है बात दरसल ऐसी है चात्रों के एक समय भारत में ब्रिटिशस जो है राज कर रहे थे इस्त इंडिया कंपनी और जो है अंगरेज लोग शासन कर रहे थे भारत जो है अंगरेजों का गुलाम थे क्यों छेतरी राजवंसों की वजह वजह से भारत में unity नहीं थी उसकी वजह से आपका ब्रिटिशस आए और लेकिन एक समय ऐसा आया चात्रो, 1921 में आपका सर जॉन मार्सल के नेत्रितु में, 1921 में दयाराम सहानी द्वारा आपका सबसे पहले हडपा की खोच की गई, रावी नदी के किनारे और पूरा का पूरा भोचाल आ गया, इससे ये पता चला कि आपका भारत की सबसे प्राची इंतम आपका क्या बुलते हैं, अर्बन सिविलाइजेशन या नगरी सभ्यताओं में से एक है, तो इस प्रकार के साक्षे, इस प्रकार के हमें कहानी हमें याद होना चाहिए कि इसका महत्व क्या है हमारे जीवन में, कि हमेशा जो है वेस्टन देश की जो है क्या चलती रह इस प्रकार की बुक रही है, उसमें बताया गया भारती अर्थेववस्था को नीचे गिरते हुए और आपका सोशन करते हुए बताया गया भारती अर्थेववस्था का नीचे गिरते हुए और जो आपका बृटेन की अर्थेववस्था है उसको उपर में उपर उठते हुए बताया गया, इस प्रकार से याद रखना है कहानी, तो इससे हमें कोई फर कि एक समय ऐसा था कि भारत जो है वह आपका विदेशी वियापार से भी बहुत जादा सर्ल गशन लगना था कैसे याद रख सकते हैं यहां मेसपोटामिय के साथ यह की सह समुद्री व्यापार करता था इस जो है आपका विक्षित रहा है उसके बाद यहां देखेंगे और आपका यहां देखेंगे आपका मिस्र की सभ्यता की भी समकालीन सभ्यता माना गया है इससे ठीक है यहां आपको दिखाई देगा चीन की सभ्यता चीन की सभ्यता की भी समकालीन सभ्यता माने गई है और इसके साथ भी व्यपार के साक्षी प्राप्त होते हैं इस प्रकार के तथि हमें याद रखना है ठीक है तो याद रखना है चात्रो भारत का सबसे पहला अर्बन सिविलाइजेशन या आपका नगरी सभ्यता कहा जाए तो कुन से है आपका सिंदुगाटी सभ्यता है, ठीक है, इतना क्लियर है, अब देखो, और कैयात करने वाले साक्ष हमें यहां मिलते हैं, देखो, यह दिखाई दे रहा है आपको सुत्क केंडोर, जो आपका पाकिस्तान में स्थित है, जो कि सिंदुगाटी सभ्यता का सबसे पस्चिमी छेत्र रहा है, ठीक है, इस्थल रहा है, आलमगीर पूर यह दिखाई दे रहा है, सबसे पूर्वी जो है आपका इस्थल रहा है, यहां दिखाई दे रहा है, द्यामाबाद, जो कि महराश्ट में स्थित है, और आपका यह सबसे दक्षणी, और मांडा यहां द यहां की विशेस्ता क्या रही है यहां की विशेस्ता कुछ इस प्रकार से रही है कि इनका नगर्नी ओजन सबसे अच्छा था ठीक है टाउन प्लानिंग इनका बहुत बहतरिन तरीके से इन्होंने अपना बनाया था और का याद यहां देखना है कि इनका प्रशाशन कैसे था तो एक बार फिर से मिटाल के बता दूँ यहां का प्रशाशन जो था केंद्री किरित था यहां दिखाई देगा आपको मुहन जोद्रो और आपका हडपा जो कि आपका पाकिस्तान वाले छेत्र में हैं यह जो है सिंदुगाटी कि इस अध्यता के सबसे बड़े नगरों में से एक है सबसे बड़ा नगर कहा जाता तो मौहन जोद्रो है और आपका इस प्रकार से पता लगाया जाता है कि केंद्री किरित प्रशाशन था और लेकिन जो है आपका यह बहुत सारे भागों में विभक्त थे ठीक है प्रशाशन अगर कैसा था बोलेगा तो आपका केंद्रिकृत था उसके बाद यहां कि जीवन जारीन जर्या एक कैसी थी जीवन दिन जर्या जो थी मात्री सत्तात्मक थी प्रश्न पूछ जाता है तो इसे नोट कर सकते हैं मात्री सत्तात्मक इनका दीवन दीन त्र daí तो याद रखना है हमें इस प्रकार के सारे तंतियों की आदरखना है ठीक ुसके बात Значит रख सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता नाम क्यों पढ़ा सर जौन मारसल ने इनका जो है इसका नाम जो है रखा सिंधु घाटी सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता नाम रखने का तात्पर यह था कि सिंधु नडी छेत्र में जो है यह आपका विस्तिरित था इसलिए जो ह याद रखने के पस्चाथ में करें जैसे हमने पासाणकाल में किये था पार्ट वन में हमने हमने डिटेलिंग देखा दें मैपिनग में आइद किया। यह ठीक है तो इस प्रकार से याद रखना है हडपा हडपा की खोच किस ने की मैंने बताया सर जौन मार्सल के नित्रित में आपका राय बहदूर दयराम सहानी द्वारा 1921 में रावी नदी के तट पे है याद रखना सीधा कोश्चन पूछते और यहां मांट गोम्री जीला जो है पुछा जा चुका है स्सी में प्रस्ट का याद रखना है इस प्रकार से पा neuros precio housing परांफ परांथ今日 से प्राप्त समागरी ऑन्नागार प्राप्थ हुआ है यह से ठीक है दोप्रकार के पेट से उनके क्या निकल रहा है व्रिक्ष निकल रहा है इस प्रकार के साथ याद रख सकते हैं योगी की मुर्ति याद रखना है का सिव मिक्कगाडी याद रखना है और आपका टीले का नाम याद रखना है माउंट एबी के नाम से इसका नाम रखा गया है इस प्रकार के कहा जाता है ठीक है याद रखना है और आपका राखालदास में नर्जी द्वारा खोजा गया 1922 में और इस समय नेत्री तो कौन कर रहे थे सर जॉन मार्सल ऐसे भी प्रस्ण पुछे जा सकते हैं तो याद रखना है 1921-22 में कि कौन प्रति नेत्व कर रहा था आपका भारतिय पुरातात्व सर्विक्षण के महानी दे सकते सर जॉन मार्सल ठीक है तो सिंद पाकिस्तान में याद रखना है और यहां से अगर पुछा जाए सबसे सबसे ज़्यादा कोश्चन यहीं से दिखाई देंगे आपको अन्नागार प्राप्थ हुआ है व्रिहत इसनानागार ग्रेट बात पुरोहित के अवास ठीक है नित्यांगना की मूर्ति पशुपति शिव की पदमासन मुद्रा में आपके मुहर प्राप्थ हुई है मतलब बैल का चित्र अंकित नहीं है ठीक है इस प्रकार से याद रखना है आगे बढ़ते हैं कुबडवाला बैल के साक्ष जो है मिलते हैं बैल के साथ लेकिन पशुपति शिव के जिससे आपका बैल के साक्ष प्राप्त नहीं होते है ठीक यहां देखिए आपका यह ग्रेट ब उसमें उल्लेख दिखाया हुआ है तो परिच्छा का समय चल रहा है पिच्चर देखने मत भीड़ जाना ठीक तो याद रखेगा ग्रेट बात ठीक है मोहांजोरोब मुवी से रिलेट कर सकते हैं यहां देखो यहां देखो पसुपतिशिव की पदमासन की मुत्रा यह देखो बाग दिखाई दे रहा हाती दिखाई दे रहा है गंधा दिखाई दे रहा है एक सिंग वाला जो आपको नित्यांगना की मुर्ती है यहां देखे लोथल दिखाई दे रहा है लोथल जो है गुजरात में स्थित है भोगवानदी के किनारे में याद रखना है चात्रों इससे के प्रस्ण हमेशा पुछता है सिंदुगाटी सभ्यता का अध्योगिक नगर और यही जो है मिस्र और मेस्वटामिया के साथ व्यप सब्सक्राइब था सब्सक्राइब यहां से दिखाई देता है और याद रखना है कि नगीं और । यहां चित्रकार ने चित्रकला की है कि आपका भोगवण अदी यहां इस्थित है और यह जो है आपका खंबात की खाड़ी वाले छेतर में etर में स्थित है गुजरत में और यहां से मिशर armies वोटामिया के साथ क्या करते थे व्यापार करते थे आगे बढ़ते आईए अगला यहां यह सब सारे इस्थल जो है आपके सिंदुकाटी सब्व्यता से संबन्दित है जैसे कि मांडा जो है कहा है जम्मोन कश्मीर में रोपड जो है आपका हरियाना में दिखाई दे रहा है बनावली जो है पंजाब में रोपड है बनावली जो है हरियाना में काली बंगा राजिस्थान में है काली बंगा का भी डिटेल याद रखना है कि यह घर नदी के किनारे हैं यहां से अगनी पूजा के साक्षप्राप्त होते हैं इस प्रकार से आलमगीरपूर सबसे पूर द्हौलावीरा याद रखना है आपका गुजरात में यहां नहीं लिखाया कोई बात नहीं द्हौलावीरा से याद रखना है कि 2020 में इसे क्या किया रखना है आपका UNESCO की विरास शूचिarta मेंचा सामिल जमान के चलिए चटीस गड़ में रह रहे हैं तो चटीस गड़ में हम नवरायपूर राजधानी बनाया तो उसको प्रीप्लांट बनाये गया है जो है सड़के जो है एक दुसरे को नभब एक डिगरी कोण में काट रही है इस प्रकार के साक्षी यहां से प्राप्थ हुए ह तो इससे हमको क्या है जानकारी प्राप्थ होता है चाहे वह प्रशाषन हो यह देश की राजनेतिक दिश्टी कोंड से अगर देखें तो बिलकुर यह सब सारी चीजे देख के समझ के और यह प्लान की जाती है और ऐसे सहर का निर्मान किया जाता है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां क्या दिख रहा है आरेन विष्ट और जगपती जोशी ने धौलावीरा की खोच की यह बिलकुल सही है गुजराज जी लकक्ष में है तौल के बाट मिले लीविगत लेक मिले सोने के छेले मिले चुने पत्थर के आपके यह सारी चीजे है करें और आपका पाशान काल में इसके प्रशन कराया थे प्रसन कराया थे समय बताया था गैरियक मिलेधभांट की सबसे इन dit बताया भी था कि युरेनियम मैथट द्वारा पत्थरों से और आपका स्कार्बन सीव 14 मैथट द्वारा जो है फॉजिल से आपका जिवास में के द्वारा जो है पता लगाया जाता है कि इसकी आयू क्या है तो वैसे ही यहां पता लगाया गया कि ये सुन्दुगाटी सभ्यता से संबंधित इस्थल है, तो आगे बढ़ते हैं ये, अगला है ये रहा दोलावीरा का द्रिश, यहां उच्चेतम निकासी व्यवस्था दर्शाई गई है, ये मत बोलीगा सर, जो है कि आपका इसका ओरिजिनल फोटो नहीं है, मैंने य यहां दर्साया ये है कि आपका यहां की निकासी व्यवस्था बहुत अच्छी है, एक दूसरे को सड़क जो है, नब्बे डिगरी के कोण में एक दूसरे को काट रहे है, मुख्य द्वार है, जो है, वो कभी भी मुख्य सड़क मार्क पे नहीं खुलता था, अंदर से जान होते हैं, तो चनहु दरो और याद रखना है, आपका गोपाल मझुम द्वार द्वार जो है, इसका खोच किया गया है, उसका सिंधु नदी के तड़ परिस्थित है, सिंध पाकिस्तान में है याद रखिया गया, चनदु दरो, शिंदु घाटी सब्वयता का अध्योगीक नगर रहा है, जोकर जाकर संकृति से हमें सब उचा जाता है, जो कि सिंधु गाटिश अभ्यता के पहले की संकृति रही है, उसके साक्ष प्राप्थतें, पूरो हरपप संस्कृति की, अब ये क्या होता है, अरे भाई, धीरे धीरे जो है, जनरेशन स्विच होता है तो हमने बताया था कि जो है संस्कृति द्वारा जो भी है मतलब आपका जितने भी हमारे कलेम संस्कृति की छेतर में जितने भी चीज आती है उससे भी इतिहास के साक्षि भी प्राप्त किये जा सकते हैं यह सकते हैं तो याद रखेगा चातरो हमें जो है यहां से जुकर्जाकर सार्सक्रिती प्राप्त हतीat कहां से चनर औरो यहां नियुक्त खत्रा आएगेद किनारे है और राजिस्थान में किनारे आधिय सो ते यहां से युथा के taking यहां से आपका हवन के साक्ष प्राप्थ होते हैं कहां से काली बंगा से ठीक राजिस्तान में स्थित है याद रखना है आगे बढ़ते हैं यह रहा बनवाली बनवाली के रंगनात राओ गुजरात में स्थित है बादर नदी के किनारे में स्थित है यहां से आपके चावले अमधान के साक्ष्य मिलते हैं ठीक आगे बढ़ते हैं यहां से घोड़े के साख्य मिले यह बरतन वरतन कुछ नहीं होगा ठीक तो इस प्रकार से जगपति जोशी ने धौला वीरा हो गया लोथल हो गया आपका सुर्फ कोटड़ा हो गया ठीक है इस प्रकार से याद रखना है आलमगीरपूर कहा है उत्तर प्रदेश में यग्यदत शर्माद्वारा खोजा गया हिंडर नदी जो की यमुना नदी की सायक नदी है उसके किनारे जो है इसे गंग गंगा और आपका यमुना नदी के द्वाप छेत्र में पहला प्राप्त किया गया इस्थल आपका कॉंस है अलमगीरपूर है जिसकी खोच किस ने की यग्यदत्य सर्माद्वारा जिसकी खोच की ठीक है इस प्रकार से याद रखना है ठीक है रोटडी बेलने के यंत्र मिल उत्तर में सबसे विख्षित अगर हड़ा पर संस्कृति कहा जाए तो आपका कौन सा है मांडा इस प्रकार से हमारा हो गया कितने क्या डिटेलिंग अब जो है हमारा प्राराम होता है प्रस्न सत्र प्रस्न सत्र बिल्कुल सोश समच के लगाईएगा और सांथ में करते आपको पताया ठीक है बिल्कुल याद होना चाहिए मतलब याद होना चाहिए ठीक और यहीं 100% कंसंट्रेशन से सबको याद करना है प्रस्न का मांग 2 है भारत में चांदी की उपलब्दता के प्राचिंतम साक्ष मिलते हैं याद रखेगा सबसे पहले प्राचिंतम साक्ष चांदी के अगर मिलते हैं तो आपका हडपा संस्कृती से ठीक है आगे बढ़ते आईए अगला है हडपा और अगर पूछ बैठा कि क्या चांदी से आपका परिचीत थे हडपा संस्कृती वाले लोग तो बिल्कुल थे याद रखना इस प्रकासे भी प्रस्न घुमा के प महत्पूर्ण छेत्र है जिसने की पुरा तत्वी खुदाई के अंतरगत पाप्त किया गया है कि आपका हडपा की खोच की गई है आगे बढ़ते हैं प्रस्कमांग 4 है हडपा निमलिखित में से किस सभ्यता से संबंधित है याद रखिएगा सिंदुगाटी सभ्यता लिख तो क्या हूं सब्सक्राइबोराकृण प्ह injust है इसके पास चित्र लेखी लीपी थी बिल्कुल सहीं है क לנו है और रक्षा शस्त्रों का अधों बेशिएक नगरी सभ्यता थी इतना पता होना चाहिए ठीक है तो क्या हूज बढ़ते हैं ङो सुचिएक को सुचिदो में सुमेर ह deposit किजि एक प्रकार से प्रसन है क्या क्या दिये हुआ है उपार ने सिद फ़रीञे को साम्भी आपका M G मजूमदार इस प्रकार से याद रखना है प्रस्चनकावाग साथ है हमारा हडप में मिट्टी के बरतनों पर समाने तक किस रंग का उपयोक किये जाता है याद रखिएगा मिट्टी के बरतन से यादर है मताबंका मृत्भांड थी मैंने पई पिष्ग यादर रहा लो तर जो तो से लिखाई रहा है एक आटू दो जगाई रही ठीक काली बंगा से क्या प्राप तूआ है आप यह वह रहा है को अगला है विशाल्स नानागार किस पुरा ततविक इस्थल से प्राप्त हुआ है पाया गए है तो आपका मोहन जोदोर से बताया था ग्रेट बात जो की आपका सिंदू घरटी सब्वेता का मोहन जोदोर से प्राप्त हुआ और मुवी के बारे लेकिन देखने मत भी जाना ठीक आगे बढ़ते हैं अगला है निम्लिकित में से किसका सुमे लित नहीं है ओके ठीक है देख लेते हैं अलमगीरपूर उत्तरपदेश बिल्कुल सही है लोथल गुजरात में बिल्कुल सही है काली बंगा हर्याना में नहीं राजिस्थान में ठीक है तो यह कहा हो जागा इसका अंसर रोपर जो है पंजाब में बिल्कुल सही है तो काली बंगा कहा है राजिस्थान में नहीं है ठीक आगे बढ़ते हैं वह हडपी नगर जिसका प्रतिनिद्ध लोथल का पुराता तो इस्थल करता है किस नदी परिस्थित है ओके भोग्वानादी परिस्थित है ठीक सिदा अंसर है ठीक आगे बढ़ते हैं भारत में रपा का व्रिहत इस्थल कौन सा आगागा आपका राखी-गाड़ी होगा इंकर सेकंड नमबर में धौला वीरा है याद रखिए गाए ये कोश्चन हमेशा पूश्ता है भारत में हडपा का सबसे आपका बड़ा नगर राखी गड़ी है भारत में इस ठीट ठीक है अगर बोलेगा हडपा का सबसे विरिहाद इस्थल कोन से है तो मोहन जोद्रो ठीक है और आपका सेकेंड नमबर में आपका धौला वीरा दोहजार रिकिस में युनेस्को के अगला नमबर है चोगदा नमबर प्रस्ण है हमारा सिंदु घाटी के लोग पूजा करते थे तो इसंदु घाटी सब्यता को मैंने बताया पसुपति शिव की पूजा करते थे पसुपति नाथ की पूजा करते थे और मातरी देवी की पूजा करते थे प्रकृतिक उपासक 15 questions यहां complete होते हैं चमा चाहूंगा और आपका यह रहा पिछली कक्षा में पूछा गया प्रस्न का आंसर बहुत सारे बच्चों ने बहुत सहीं उत्तर दिया है मैं उनको बहुत बहुत सुप्राम नाये दे रहा हूं और याद रखेंगा बच्चों निरंतरता इसी प्रकार बनाये रखना है तो याद रखें पाच गरत अवास साक्ष प्राफ्थ होए बूर्ज हों से जो की जम्मुएन कस्मीर में है और यहां से आपका दिखाई देता है आज का प्रस्ने अच्छी तरह से कूट पे अधारित है यह बिल्कुल सोच और समझ के इसका आंसर झाल